नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं द INSIDE STORY। तो 24 के चुनाव अगले साल होने हैं, इसको लेकर अभी से भूमिका बनने लगी है। कुछ राज्यों के विधानसभा चुनाव भी इस बीच होने हैं, लेकिन हर कोई जानना चाहता है कि इन चुनाव में मुद्दे क्या रहने वाले हैं, क्योंकि महंगाई हो, बेरोजगारी हो, करप्शन हो, ये सारे मुद्दे आमतौर पर हर चुनाव में रहते ही रहते हैं। लेकिन अब एक ऐसा मुद्दा भी एंट्री मार रहा है जो 2024 में बड़ा ही निर्णायक रहने वाला है, उसकी सुगबुगाहट मध्य प्रदेश से हो गई है। इसी को लेकर आज चर्चा करेंगे, वो मुद्दा कौन सा है जानने की कोशिश करेंगे और उसके बारे में कि क्या भूमिका बन रही है ये भी जानने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं। संजीव जी, पहली बात तो ये मुद्दा कौन सा है और सुगबुगाहट जब एमपी से हो गई है तो ये आगे जाकर कितना बड़ा स्वरूप ले सकता है? जैसे कि हमने ओपीएस का मुद्दा देखा, हिमाचल प्रदेश से चुनावी उसकी बिसात बिछना शुरू हुई और उसके बाद जैसे ही जीत हुई तो और राज्यों में भी वो चीज़ें बढ़ती चली गईं। अगर उस मुद्दे के सहारे जीत होने लगी तो ये 24 में बहुत ज़्यादा बड़ा मुद्दा हो जाएगा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के तीन बड़े मुद्दे हैं। तीन बड़े मुद्दे जो सत्ता में आने के बाद उन्हें पूरा करना था, और उसमें से दो मुद्दे प्रधानमंत्री मोदी की सरकार में करीब-करीब पूरे कर दिए गए।
हम्म,
RamMandir पहला और धारा 370 जिसे वापस ले लिया गया। अब बचता है सामान्य नागरिक संहिता, Uniform Civil code, यानी कि पूरे देश में धर्म के आधार पर जो कानून हैं, हमारे पर्सनल लॉज हैं, वो नहीं रहेंगे, सबों के लिए एक ही कानून रहेगा।
एक देश एक कानून।
जी, तो इसको लेकर अभी तक लॉ कमीशन की एक रिपोर्ट सामने आई जो पिछले दिनों आई थी, और सरकार इसको लाएगी नहीं लाएगी, क्या करेगी, इस बारे में बहुत क्लैरिटी नहीं थी।
हम्म,
क्या अगले लोकसभा चुनाव से पहले आ जाएगा? लेकिन आज प्रधानमंत्री ने इस रहस्य पर से पर्दा उठा दिया।
हम्म,
जिस तरह से धारा 370 और RamMandir का मुद्दा जो है वो चुनावी मुद्दा था, उसी प्रकार ये ती-, चौ-, तीसरा मुद्दा जो है ये भी अपने आप में एक चुनावी मुद्दा है, क्योंकि जितना इसका समर्थन है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, उतना ही गैर भाजपा जो सेक्शन है उसमें इसका विरोध है।
हम्म, हम्म,
और ऐसे में, ऐसे में आज प्रधानमंत्री भोपाल में थे और उन्होंने करीब 10 लाख बूथ वर्कर्स को सामने से और डिजिटली संबोधित किया।
हम्म,
और जब सवाल जवाब प्रश्नोत्तरी हो रहा था तो एक महिला उत्तर प्रदेश से उसने ये सवाल किया कि हम कैसे समझाएं लोगों को Uniform Civil code पर।
हम्म,
तो प्रधानमंत्री ने उसे धन्यवाद दिया और कहा आपने बहुत अच्छा सवाल किया, और फिर विस्तार से जो उन्होंने बताया उससे बड़ा स्पष्ट हो गया।
कि दो मुद्दे पूरा करने के बाद भारतीय जनता पार्टी ये जो तीसरा मुद्दा है इसको चुनाव के पहले सामने लेकर के आएगी और इस देश में एक कानून बने, इस बात के अगर पक्षधर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं तो जाहिर है कि ये चुनावी मुद्दा है।
हम्म। विपक्ष कह रहा है ये तुष्टीकरण की कोशिश है, तमाम जो मुद्दे हैं देश के अंदर, महंगाई हो, बेरोजगारी हो, इनसे ध्यान भटकाने की कोशिश है। इसको भारतीय जनता पार्टी कैसे टैकल करेगी?
टमाटर आज की तारीख में सौ रुपये प्रति किलो, और जिन लोगों को अवसर मिलता है जाने का सब्जी मंडी, वो इस बात को बखूबी समझेंगे कि सप्ताह भर पहले बीस रुपये प्रति किलो था।
हम्म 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 हम्म
दाल दाल की कीमतें, अरहर दाल 160 और उसके ऊपर। आप ये समझिए कि दूध के दाम 10-12 रुपए बढ़ गए हैं हाल के दिनों में, और खाने के तेल के दाम तो पता नहीं कब से बढ़ते चले जा रहे हैं।
हम्म हम्म
तो ऐसे में ये जो रोज़मर्रा के ज़िंदगी की ज़रूरतें हैं वो महंगाई की एक पोटली में बंद हैं, और महंगाई का मुद्दा जो है वो बहुत परेशान करने वाला मुद्दा है सरकार को।
हम्म
रोज़गार का सवाल अपने आप में दिन ब दिन विकराल होता चला जा रहा है, और वो इस तरह से कि जितने सरकार में पद हैं वो पद जो कि अभी वेकेंट हैं, जिनको भरा जा सकता है, वो भी नहीं भरा गया है।
हम्म हम्म
सरकार में जितने पद हैं उनको ज़्यादातर कॉन्ट्रैक्चुअल बहुत स्तरों पर दे दिया गया है और नए पद सृजित नहीं हुए हैं।
हम्म
सरकारी नौकरियों की बात हो गई। और जहाँ तक सवाल प्राइवेट सेक्टर का है तो प्राइवेट सेक्टर में भी देखा यही जा रहा है कि नौकरियों का सृजन उस तरह से नहीं हो पा रहा है।
हम्म
चाहे नौकरियां आम जो युवा है जो कॉलेज पास करके आ रहा है उसके पास नहीं है, और अगर नहीं है तो वो या तो अनएम्प्लॉयड है या अंडर एम्प्लॉयड है।
हम्म हम्म
अग्निवीर के समय हम लोगों ने देखा कि कैसी नाराज़गी सेना में भर्ती को लेकर दिखी थी। तो ये एक ऐसे प्रश्न हैं जो पिछली सरकार और इस सरकार दोनों के सामने मुंह बाए खड़े हैं।
लेकिन ये जो मुद्दे हैं,
तो सरकारें चाहती हैं कि कुछ नए मुद्दे सामने आए।
ये जो मुद्दे हैं ये हमेशा, क्योंकि आपने एक लंबे अरसे से जो है चुनाव को कवर किया है, देखा है, उसको करीब से समझा है, हर मुद्दे, हर हर चुनाव से पहले इस तरह के मुद्दे आते हैं, शुरुआत होती है, शुरुआत इन्हीं मुद्दों से होती है, लेकिन आखिरी तक ये मुद्दे रह नहीं जाते हैं। क्योंकि लोकसभा चुनाव की बात करें तो राष्ट्रीय मुद्दे, फिर वो सुरक्षा से जुड़ा और तमाम अलग-अलग चला जाता है, देश की रक्षा और तमाम बातें होने लगती हैं। और विधानसभा में भी वो जातिगत समीकरण और अलग अलग तरह से तुष्टीकरण और तमाम चीज़ें बीच में आ जाती हैं। ये मुद्दे सीधे जनता से जुड़ते हैं, लेकिन बावजूद इसके चुनाव में जो वोटिंग होती है वो इन मुद्दों पर कम होती है या फिर बहुत ज़्यादा लोग उस पर ध्यान नहीं देते हैं, दूसरी चीज़ों पे चले जाते हैं। क्या ये एक सच्चाई नहीं है?
देखिए, ये इस बात पर निर्भर करता है कि जो चुनाव हो रहे हैं उसमें जो जनता वोटिंग करने जा रही है वो जो निहितार्थ है, जो लक्ष्य है, क्या उसको समझ ले रही है।
हम्म हम्म
आपको याद होगा कि कर्नाटक के चुनाव के पहले हिजाब का मुद्दा करीब आठ नौ महीने पहले बहुत तेजी से उभरा, साल भर पहले।
हम्म हम्म हम्म
ऐसा लगा जैसे कि क्या यही मुद्दा रहेगा और क्या ये लोगों को विभाजित कर देगा,
हम्म टीपू सुल्तान और तमाम और भी मुद्दे इसी तरीके।
लेकिन मैंने देखा वहाँ ज़मीन पर जाकर के कि ये मुद्दे थे ही नहीं।
हम्म हम्म
और जो मौलिक ज़रूरतों का मुद्दा, वो सवाल जो लोगों को घेरता है रोज़गार और महंगाई का, ये सवाल ज़्यादा महत्वपूर्ण तरीके से वोटिंग इश्यूज बन गए।
हम्म
और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री मोदी का नेतृत्व, वो भी एक फैक्टर था।
हम्म
पर कोई इस बात को सामने रखकर वोट नहीं दे रहा था, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी का समर्थक ही क्यों ना हो, कि साहब हिजाब जो है उसको हटाया जाए, इस बात के लिए हम BJP को वोट दे रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
अगर BJP को वोट मिल रहा था तो प्रधानमंत्री मोदी और उनके कार्यों के लिए, देश को कैसे वो आगे लेके जा रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय फलक पर।
हम्म
और अगर Congress का वोटर वोट कर रहा था तो वो ये बता रहा था कि कैसे प्रधानमंत्री मोदी के काल में महंगाई बढ़ी है, रोजगार बढ़े हैं, लोग एक दूसरे से दूर हुए हैं, वैमनस्य हुआ है।
हम्म
पर मैंने कभी नहीं देखा। उसी प्रकार ये आप मुद्दे डालते हैं लोगों के सामने, कुछ मुद्दे क्लिक करते हैं, जैसे RamMandir का मुद्दा क्लिक किया उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश के जो दो चुनाव विधानसभा के हुए हैं, इस मुद्दे के आश्रय ज़बरदस्त सफलता भारतीय जनता पार्टी को मिली है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
हम्म हम्म
अगर तीन तलाक, जो कि इसी सामान्य नागरिक संहिता का एक छोटा हिस्सा है,
हम्म हम्म
उसकी बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रभावशाली मुद्दा वो उत्तर प्रदेश में ही दिखा, पर बगल के बिहार में ये मुद्दे नहीं चल पाते हैं।
हम्म हम्म
तो वोटिंग पब्लिक कैसे रिसीव करती है इन मुद्दों को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
मध्य प्रदेश में UCC का जिक्र करना क्या लग रहा है आपको? वहाँ के जो विधानसभा चुनाव वहाँ पर भी होने हैं लोकसभा चुनाव से पहले, वहाँ इस मुद्दे की शुरुआत करना, इस बात को रखना फ़ायदा पहुँचाएगा भारतीय जनता पार्टी को, इसलिए बोला गया है।
आज की बैठक सिर्फ मध्य प्रदेश के लिए नहीं थी, मध्य प्रदेश में हो रही थी, पर ये पूरे देश के लिए थी।
हम्म
आपने देखा होगा कि सभी राज्यों से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को डिजिटली जोड़ दिया गया था, इंटरैक्टिव था, सवाल करने के लिए उन्हें अवसर भी दिया जा रहा था।
हम्म हम्म
तो ये एक बड़े चुनाव की तैयारी है, जो अगला लोकसभा चुनाव देश में अठारहवां लोकसभा चुनाव है, उसकी तैयारी है ये। और प्रधानमंत्री उसी अंदाज में बोल रहे थे। मध्य प्रदेश में ये एक टेस्ट केस की तरह हो सकता है। देखिए, मध्य प्रदेश दूसरे राज्यों की तरह मुस्लिम आबादी ज़रा कम है वहाँ, और भोपाल और उसके आसपास के क्षेत्रों में ज़्यादा है, लेकिन अदरवाइज़ माना ये जाता है कि वो उत्तर प्रदेश या बिहार या दिल्ली की तरह नहीं है आबादी।
हम्म।
अब देखिए होता क्या है कि भारतीय जनता पार्टी वहाँ पर पिछले 18 सालों से सत्ता में है, या यूँ कहें उससे ज़्यादा, क्योंकि 18 साल तो शिवराज जी के हो गए और 2-3 साल उमा जी के थे, उमा भारती जी जब मुख्यमंत्री थी।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा लगता है कि वहाँ पर एक फटीग है लोगों में, एक थकान है, और नई बात कहना बहुत ज़रूरी है प्रधानमंत्री के लिए, क्योंकि स्थानीय नेतृत्व जो है वो लोगों को उत्साहित नहीं कर पा रहा है।
हम्म। हम्म।
शिवराज जी, आज भी मैं ओपिनियन पोल देख रहा था, एक दो जगहों पर आना शुरू हो गए हैं, उसमें उन्हें पीछे दिखाया जा रहा है।
हम्म।
तो मध्य प्रदेश की ज़मीन पर यह बोल करके वो एक, क्योंकि आप जानते हैं कि मुस्लिम समुदाय इस Uniform Civil code का विरोध करता है, जो Congress सपोर्टर हैं वो इसका विरोध करते हैं, तो क्या इस बात पर विभाजन हो जाएगा?
हम्म। हम्म।
क्या धर्म के आधार पर चुनाव हो जाएंगे? इस बात की संभावना बनती है क्या? ये तमाम ऐसी चीज़ें होती हैं जो इस तरह के बयानों के बाद सामने आ जाती हैं। हो सकता है कि प्रधानमंत्री ने अपने मुद्दे को, एजेंडे को पूरा करने के लिए बोला होगा, लेकिन उसकी टाइमिंग ऐसी है कि जाहिर है कि वो सीधे चुनाव से जुड़ गया है।
हम्म।
अब ये समान नागरिक संहिता दरअसल होता क्या है, ये भारी भरकम शब्दों में को आसान करके अगर आप समझिए तो ये हमारी आपकी ज़िंदगी से जुड़े हुए कानून हैं।
हम्म।
जैसे <coughs> प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कैसे होती है एक पिता से पुत्र को,
हम्म।
मैरिज, विवाह कैसे होता है, तलाक कैसे होता है, एडॉप्शन, गोद लेना कैसे हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ये तमाम जो कानून है ये पर्सनल लॉ के दायरे में फ़िलहाल आते हैं।
हम्म।
Muslim personal law, Hindu personal law, Muslim personal law में जो शादी है वो एक कॉन्ट्रैक्ट है।
हम्म।
हिंदू व्यवस्था जो है हमारी उसमें है कि ये जन्म जन्म का रिश्ता है, सात जन्मों का।
सात जन्मों का। हम्म।
तो इस तरह से अलग अलग कानून है, लेकिन समान नागरिक संहिता कहता है कि एक कानून बनेगा।
हम्म।
और प्रधानमंत्री ने तो आज ये बात बोली कि जो मुस्लिम देश है वहाँ भी सामान्य नागरिक संहिता ही है, चाहे वो इंडोनेशिया हो या तुर्की हो या पाकिस्तान हो या बांग्लादेश हो, इन सबों में वो इजिप्ट से आ रहे थे वहाँ भी है।
हम बांग्लादेश, हाँ, इन सब जगह से। हम्म।
तो हमारे यहाँ शरीयत है, मुस्लिम समुदाय के लिए और बाकी हिंदू धर्म के लिए अपने विवाह के कानून हैं, जो कि Hindu marriage act 1956 person personal laws जो बनाए गए थे। अब इस तरह से अगर आप देखें तो अलग अलग जो कानून है वो जाहिर है कि कोर्ट में बर्डन को बढ़ाते हैं, एक डिवाइसिवनेस को भी जन्म देते हैं, थोड़ा अलग अलग लगता है सब कुछ कि है, पर चूँकि हमारे यहाँ धर्मनिरपेक्षता की बात कही जाती है और हमारे संविधान का वो मूल अंग है और ये इसीलिए इसको आर्टिकल 44 रखा गया, directive principle of state policy बनाया गया, इसको कहा ये फंडामेंटल राइट में नहीं डाला गया।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो लोग कहते हैं कि इसको जो है ये इसे अवॉइड भी किया जा सकता है, नहीं भी किया जा सकता है। अब देखिए चुनाव के सामने अगर ये आ गया है तो जाहिर है कि ये चुनावी मुद्दा बन जाएगा।
हम्म। हम्म।
और यह आपका आकलन सही है कि क्या महंगाई, बेरोज़गारी, ये प्रश्न इनसे बड़ा हो जाएगा ये, और ये जनता को तय करना है।
हम्म। तो जनता तय करेगी कि आखिर क्या करना है, क्योंकि मुद्दा तो उछाल दिया गया है। अब कौन कैच करता है, कौन भुनाता है इसे, क्योंकि तमाम मुद्दे और भी हैं जिनका जिक्र लगातार हो रहा है, ओपीएस का जिक्र भी हो रहा है, लेकिन UCC को लेकर हाल फिलहाल में जो रिकमेंडेशन एक तो लॉ कमीशन की तरफ से मांगी गई हैं, उसके बाद से जो है राजनीति गर्म हो गई है। Congress लगातार इसका विरोध कर रही है कि अब क्या ज़रूरत है या फिर क्या चीज़ें हैं, कैसे आगे बढ़ेंगी, इसको लेकर बातें हो तो रही हैं। आपको क्या लगता है UCC को लेकर, एक तो ये और दूसरा क्या ये चुनावी मुद्दा बनेगा और क्या ये 24 का सबसे बड़ा चुनावी मुद्दा बनने वाला है आपके लिए? क्या लगता है आपको, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया।